इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री होंगे एकनाथ शिंदे। उद्धव ठाकरे के इस्तीफे के बाद अब एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री होंगे। आज शाम साढ़े सात बजे एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ लेंगे। इस बात का अभी ऐलान किया गया है। देवेंद्र फडणवीस और एकनाथ शिंदे आज अभी से थोड़ी देर पहले राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी से मिलने उनके निवास पहुंचे थे, मुंबई पहुंचे थे, जिसके बाद यह ऐलान किया गया कि एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री होंगे। तो एकनाथ शिंदे के नाम का ऐलान करते हुए BJP नेता देवेंद्र फडणवीस ने आज क्या कुछ कहा, उस पर अगर थोड़ा नजर दौड़ाए तो देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि जो उद्धव ठाकरे जिस शिवसेना को लीड कर रहे थे उसने बाला साहेब ठाकरे के हिंदुत्व को किनारे कर दिया था। जिस दाऊद का बाला साहेब ठाकरे आजीवन विरोध करते रहे, उस दाऊद के संबंध, उस दाऊद से संबंध रखने के जो आरोपी लोग थे उन्हें मंत्री बनाए रखा गया और जब उन्हें जेल में डाला गया तब भी उनसे मंत्री पद नहीं छीना गया। तो इस तरीके के तमाम आरोप लगाते हुए देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि इन सारी बातों से शिवसेना के जो विधायक थे उनमें ही रोष था, उन वही असंतुष्ट थे, जिसके बाद एक जो बड़ा धड़ा था शिवसेना का वो एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में उद्धव ठाकरे की सरकार से बाहर आया, उससे अलग हुआ और अब वह एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री होंगे। इसके अलावा अगर हम एकनाथ शिंदे के पॉलिटिकल करियर की बात करें तो 1980 में उन्होंने शिवसेना ज्वाइन की थी, जिसके बाद उन्नीस में वह पहली बार थाने से कॉरपोरेटर बने थे। 2004 में एकनाथ शिंदे ने थाने से ही, थाने जिले से ही सबसे पहली बार विधानसभा का चुनाव लड़ा और शिवसेना की टिकट पर वह जीते थे। उसके बाद 2009 में भी उन्हें टिकट मिला शिवसेना से और 2009 में भी उन्होंने जीत दर्ज की, जिसके बाद 2014 में जो तीसरी बार एकनाथ शिंदे शिवसेना के विधायक बने और देवेंद्र फडणवीस की अगुवाई वाली सरकार में वह पीडब्ल्यूडी मंत्री बनाए गए। पीडब्ल्यूडी मंत्रालय काफी अहम मंत्रालय होता है। देवेंद्र फडणवीस और BJP और जो शिवसेना की 2014 में सरकार बनी थी उसमें एकनाथ शिंदे पीडब्ल्यूडी मंत्री थे। इससे पहले जो थोड़े समय के लिए शिवसेना ने BJP का विरोध किया था, उस दौरान लीडर ऑफ अपोजिशन भी 2014 में एकनाथ शिंदे थे, जिसके बाद जब देवेंद्र फडणवीस की सरकार में 2014 में एकनाथ शिंदे शामिल हुए, शिवसेना शामिल हुई, तब एकनाथ शिंदे को पीडब्ल्यूडी मंत्रालय दिया गया। अगर 2019 की बात करें तो 2019 में BJP और शिवसेना ने मिलकर महाराष्ट्र विधानसभा का चुनाव लड़ा था, लेकिन चुनाव के बाद जब अलायंस टूटा और महाविकास अघाड़ी की सरकार बनी, उस वक्त भी एकनाथ शिंदे नंबर टू की पोजीशन पर थे। काफी महत्वपूर्ण विभाग सरकार में रहते हुए एकनाथ शिंदे के पास रहे और इसके साथ ही शिवसेना के भी वो काफी बड़े नेता माने जाते रहे हैं, जिन्होंने उद्धव ठाकरे से अलग होने का फैसला किया और अब वह BJP के समर्थन से महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बनने वाले हैं। इस पूरे घटनाक्रम की अगर मैसेजिंग की बात करें हम, तो हम यह पाएंगे कि उद्धव ठाकरे ने भी जब यह एकनाथ शिंदे की अगुवाई में बगावत शुरू हुई थी तब उद्धव ठाकरे ने भी इस्तीफे की पेशकश की थी। उद्धव ठाकरे ने जो फेसबुक लाइव किया था अपना सबसे पहले, उसमें उन्होंने कहा था कि वह इस्तीफा देने के लिए तैयार है मुख्यमंत्री पद से और जो भी बागी विधायक है वो सामने आकर के बताए कि किसे मुख्यमंत्री बनना है, वो अपना इस्तीफा तुरंत दे देंगे और जो भी चाहेगा उसे वह मुख्यमंत्री स्वीकार कर लेंगे। लेकिन यहाँ पर कोई भी बागी विधायक हमने जैसा देखा था आगे नहीं आया था और अब जब उद्धव ठाकरे ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है, उसके बाद BJP के समर्थन से eknath shinde maharashtra के नए मुख्यमंत्री बनेंगे। तो एक तरीके से हम देखें तो एक शिवसैनिक ही, जो जैसा उद्धव ठाकरे हमेशा कहते थे कि बाला साहेब ठाकरे का सपना था कि शिवसैनिक महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री बने, तो एक शिवसैनिक ही महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री बन रहा है। इसके अलावा जो शिवसेना का जो बागी गुट था एकनाथ शिंदे की अगुवाई वाला, वो शुरुआत से कहता रहा है कि उन्हें अप, अपनी सरकार में एनसीपी और कांग्रेस का साथ नहीं चाहिए। उद्धव ठाकरे ने एमवीए सरकार का ही नेतृत्व करने की बात कही थी, खुद इस्तीफा देकर वो किसी भी बागी विधायक को मुख्यमंत्री बनाने के लिए तैयार थे, लेकिन उस सरकार का मुख्यमंत्री पद किसी भी बागी विधायक ने या एकनाथ शिंदे ने ही स्वीकार नहीं किया। लेकिन उन्होंने अब विपक्ष में, अब तक विपक्ष में रही BJP के साथ मिलकर के जो सरकार अगली बनेगी महाराष्ट्र में, उसकी अगुवाई करने का मन बना लिया है। तो एक तरीके से ये जो मैसेजिंग की अगर हम बात करें तो ठाकरे परिवार, जो उद्धव ठाकरे हैं, उन्हें कहीं ना कहीं यहाँ पर अलग थलग करने की रणनीति पर भी हम देख सकते हैं BJP और जो एकनाथ शिंदे का गुट है वो काम कर रहा है, क्योंकि अब आने वाले समय में जो महाराष्ट्र की राजनीति में जो भी बातें होंगी उसमें ये साफ तौर पर कहा जाएगा कि एक शिवसैनिक ही CM बना है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और जो एकनाथ शिंदे का शुरुआत से जो वो बात कह रहे थे कि उन्हें अपनी सरकार में न तो एनसीपी चाहिए न ही कांग्रेस चाहिए, वो चीज़ भी कहीं ना कहीं लागू होती हुई, साबित होती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। इस खबर पर हम लगातार बने हुए हैं। आप देश दुनिया की खबरों के लिए बने रहिए LokmatHindi के साथ।